दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि ओमनी का जो प्रीपेड कार्ड है, इस प्रीपेड कार्ड को हम एक्टिवेट कैसे करते हैं। दोस्तों, ये प्रीपेड कार्ड मुझे कल की डेट में घर पे मिला आया था और मैंने इसका एक अनबॉक्सिंग video कल डाल दिया हूं। तो मैं आज इस video के माध्यम से इस प्रीपेड कार्ड को एक्टिवेट करने की कोशिश करूंगा आपके सामने लाइव प्रूफ में, ठीक है। दोस्तों, यहाँ पर मैंने इस कार्ड को स्क्रैच कर दिया है क्योंकि यहाँ पर मेरे कुछ गोपनीय इन्फॉर्मेशन थी तो मैंने इनको स्क्रैच कर दिया, इसलिए ये कार्ड को मैं पूरी तरह से आपको दिखा रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे अब, ठीक है। दोस्तों, इस कार्ड को कैसे हम एक्टिवेट करते हैं सब कुछ मैं अपने इस video में लाइव प्रूफ बताऊंगा। इसके लिए हमको इस कार्ड के एप्लीकेशन पे जाना होगा। ओके गाइस,
एक्टिवेट करने के लिए मैं आ चुका हूं अपने ओमनी के एप्लीकेशन के अंदर। अब दोस्तों कार्ड एक्टिवेट करने के लिए हमको यहां पर क्लिक करना होता है थ्री डॉट पर, ठीक है। जैसे हम यहां पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो फिर हमारे पास में कई ऑप्शन ओपन हो जाते हैं कुछ इस प्रकार से। अब दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऑर्डर वाला, ठीक है। तो आपको माई ऑर्डर पर क्लिक करना है। <clears throat> यहाँ पर मैं अपना नेट खोल लेता हूँ। तो जैसे हम माई ऑर्डर पर क्लिक करेंगे तो जो कार्ड हमने ऑर्डर किया था वो कार्ड डिस्प्ले हो जाएगा आपके सामने। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको एरो वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पर कुछ इस प्रकार के इंटरफेस शो हो जाते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो कार्ड है वो डिलीवर हो चुका है सक्सेसफुली और नीचे लिखा है कि आप कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। सो गाइस, आपको यहाँ पर कार्ड एक्टिवेट पर एक्टिवेशन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखो इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा आपके सामने। अब दोस्तों ये जो आपको दिखाई दे रहा है इस पर आपको अपने कार्ड का क्यूआर कोड स्कैन कर, स्कैन कराना होता है। तो चलिए दोस्तों, ये रहा मेरा कार्ड और मैं ये इस कार्ड का क्यूआर कोड स्कैन कराने वाला हूँ। तो ये रहा क्यूआर कोड कुछ इस प्रकार से। देखो कार्ड पकड़ लिया एक ही बार में और यहाँ पर लोडिंग होना स्टार्ट हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस शो हो जाता है। सिंपली यहाँ पर हमको एक्टिवेट कार्ड पर क्लिक करना है। जैसे हम एक्टिवेट कार्ड पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा जो कार्ड है एक्टिवेट हो रहा है। यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना और देखो यहाँ पर लिख के आ गया कार्ड एक्टिवेट सक्सेसफुल। अब यहाँ पर आपको गो बैक हो जाना या फिर आप ऐड मनी पे क्लिक करके पैसे भी ऐड कर पाएंगे, ठीक है। सो गाइस, हमारा कार्ड एक्टिवेट हो चुका है। कार्ड एक्टिवेट करना बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पर कोई ज़्यादा हार्ड प्रोसेस नहीं है। सिंपल तरीके से आप अपने कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हो। अब दोस्तों आप इस कार्ड को जो हमने मंगवाया है कहीं पर भी शॉपिंग कर सकते हो इस कार्ड के ज़रिए, कहीं पर भी आप शॉपिंग कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। आप अपने एप्लीकेशन के जरिए कार्ड को ब्लॉक भी कर सकते हैं, अनब्लॉक भी कर सकते हैं और अगर आपका कार्ड खो जाता है तो आप दोबारा से कार्ड मंगवा भी सकते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर से ही, ठीक है। सो गाइस, इस video के माध्यम से मैंने आपको कार्ड सिखाना, कार्ड एक्टिवेट करना सिखा दिया। video अगर आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर सकते हैं, दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट video में एक नई इन्फॉर्मेशन को लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद।